पास्ता हो या Macroni, हर किसी को खाना बहुत पसंद होता है। आज मैं आपके साथ Indian Style Macroni की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसे बनाना बहुत आसान है और टेस्ट में एकदम लाजवाब है। तो चलिए बनाते हैं Indian style vegetable masala Macroni. Macroni को बॉईल करने के लिए यहाँ मैंने एक से डेढ़ लीटर जितना पानी लिया है। पानी में बॉईल आने देते हैं। जैसे ही पानी में बॉईल आना स्टार्ट हो जाएगा, हम इसमें डाल देंगे Macroni. तो यहाँ पर मैंने ये दो कप Macroni ली है। आप इसमें अपनी पसंद के कोई सा भी पास्ता यहाँ डाल सकते हैं। अच्छे से मिलाएंगे। अभी यहाँ पे हम बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे और साथ ही में आधा चम्मच हम इसमें नमक डाल देंगे। दोनों को आपस में अच्छे से मिला लेंगे और अभी इसे हम सात से आठ मिनट के लिए पकाएंगे। सात से आठ मिनट हो गए हैं Macroni को बॉईल होते हुए। अभी ये अच्छे से बॉईल हो चुकी है, बट इसे हम एक बार काट के चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम इसमें से एक दो ऐसे Macroni ले लेंगे और इसे नाइफ से कट करके देखेंगे। तो ये आप देख सकते हैं इजीली कट हो रही है। Macroni हमारी अच्छे से बॉईल हो चुकी है। गैस का फ्लेम अब हम बंद कर देते हैं। इसे हम एक स्ट्रेनर पे निकाल लेंगे। आप चाहे तो इसके ऊपर थोड़ा सा ठंडा पानी भी डाल सकते हैं। अब हम कढ़ाई में ऑयल डालेंगे। तो यहाँ मैंने वन टेबलस्पून से थोड़ा कम ऑयल डाला है। साथ ही में मैं यहाँ थोड़ा सा बटर डाल दूँगी। आप चाहे तो केवल ऑयल में भी बना सकते हैं। बटर को अब हम अच्छे से मेल्ट होने देंगे। बटर के मेल्ट होते ही हम इसमें डालेंगे गार्लिक। तो ये मैंने तीन से चार लहसुन की कलियाँ और थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा जिसे ग्रेट कर लिया है डाल देंगे। एक हरी मिर्च डालेंगे हम चॉप की हुई और इन्हें हम कुछ सेकंड्स के लिए ऐसे चलाते हुए भून लेंगे। अदरक और लहसुन जब हमारे थोड़े से भुन जाएंगे, हम यहाँ पे डालेंगे एक प्याज। प्याज को अभी हमें दो से तीन मिनट के लिए भूनना है या जब तक कि प्याज अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए, इनका हल्का सा कलर चेंज ना हो जाए। चार मिनट हो गए हैं मुझे प्याज को भूनते हुए। अभी आप देख सकते हैं प्याज का कलर भी चेंज हो गया है। तो यहाँ पे अब हम डालेंगे टमाटर। तो ये मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं जिन्हें ऐसे चॉप कर लिया है, डाल देंगे। एक बार हम मिलाएंगे। टमाटर हमारे जल्दी से सॉफ्ट हो जाए इसके लिए हम यहाँ पे नमक डाल देते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये एक चम्मच यहाँ पे नमक डाला है। अच्छे से इसे मिलाएंगे। अभी हमें टमाटर को सॉफ्ट होने देना है तो हम यहाँ पे इसे कवर कर देते हैं और कवर करके दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे या जब तक कि टमाटर हमारे हल्के मैशी ना हो जाए। तीन से चार मिनट हो गए हैं टमाटर को भी पकते हुए। एक बार हम अच्छे से मिला लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं टमाटर हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। चलिए इसमें बाकी की सब्जियां डालते हैं। तो यहाँ मैंने एक कटी हुई गाजर ली है और आधी कटी हुई मैंने यहाँ शिमला मिर्च डाली है। सब्जियाँ आप इसमें अपनी पसंद की कोई सी भी ऐड कर सकते हैं। नमक हमने इसमें पहले ही ऐड कर दिया है तो इसमें हम बाकी के मसाले डालेंगे। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और आधा चम्मच धनिया पाउडर।
अच्छे से एक बार मिला लेंगे। हम ये Indian style masala Macroni बना रहे हैं, इसलिए हमने इसमें धनिया और जीरा पाउडर डाला है। एक बड़ा चम्मच जितना हम इसमें पानी डाल देंगे, अच्छे से मिलाएंगे और इसे कवर करके दो मिनट के लिए पकाएंगे। दो मिनट बाद तो ये हमारा masala macroni का मसाला अच्छे से भुन चुका है। सब्जियां भी हमारी सॉफ्ट हो रही है। यहाँ पे अब हम डाल देंगे बॉईल की हुई Macroni. तो इन्हें मैंने स्ट्रेनर से निकाल के एक प्लेट के ऊपर फैला दिया था। तो आप देख सकते हैं ये आपस में बिल्कुल भी चिपकी हुई नहीं है। सारी Macroni हम यहाँ ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से हम मसाले के साथ मिला लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं हमने Macroni को मसाले के साथ अच्छे से मिला लिया है। अभी इसके टेस्ट को और इन्हेंस करने के लिए हम यहाँ पे डालेंगे वन फोर्थ चम्मच रेड चिली फ्लेक्स और वन फोर्थ चम्मच ही ऑरिगेनो। आप चाहे तो पिज़्ज़ा सीजनिंग भी यहाँ डाल सकते हैं। एक बड़ा चम्मच हम इसमें डालेंगे रेड चिली सॉस और एक बड़ा चम्मच ही हम इसमें डाल देंगे टमाटो केचप। अच्छे से हम मिला लेंगे। ऑरिगेनो, रेड चिली फ्लेक्स और सॉसेस डालना ऑप्शनल है। आप चाहे तो इसमें केवल काली मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं या आप इसमें टमाटो केचप भी डाल सकते हैं। ऊपर से हम हरा धनिया डाल देंगे क्योंकि हम ये Indian style Macroni बना रहे हैं तो हरा धनिया तो हमें डालना ही है। आप चाहे तो चीज़ भी डाल सकते हैं। दो मिनट के लिए कवर कर देंगे और पका लेंगे। दो मिनट बाद तो ये हमारी बहुत ही टेस्टी और यम्मी Indian style masala Macroni बन के तैयार है। देखने में ही आप देख सकते हैं कितनी यम्मी और टेम्पटिंग लग रही है। गैस का फ्लेम बंद करते हैं और चलिए इसे गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, रेडी है हमारी Indian style masala Macroni. आपने देखा इसे बनाना कितना आसान है और खाने में एकदम लाजवाब है। बहुत सारी सब्जियां इसमें हमने डाली है। तो एक बार आप इसे इस तरह ज़रूर ट्राई कीजिए। I am sure आपको ये बहुत पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो इसे ज़रूर लाइक कीजिए, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय।